यीशु masih, इजराइल और यरूशलेम, एक पवित्र यात्रा की अनकही कहानी। जय masih की दोस्तों। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस पवित्र भूमि पर कभी इतिहास का सबसे अद्भुत चमत्कार हुआ था? हाँ, यही वो इजराइल और यरूशलेम की गलियां हैं जहां यीशु masih ने अपने जीवन के सबसे महत्वपूर्ण पल बिताए। आज हम आपको इस पवित्र यात्रा पर ले जाने वाले हैं जहां हर कदम पर इतिहास और आस्था की गहरी छाप छुपी है। तो चलिए अब बिना देरी किए इस पवित्र यात्रा की शुरुआत करते हैं। बहुत समय पहले की बात है, लगभग करीब 2000 साल पहले यीशु masih ने यरूशलेम में कदम रखा। इस यात्रा का उद्देश्य उनके जीवन और मिशन का केंद्र था। पाम संडे के दिन जब यीशु masih गधे पर बैठकर यरूशलेम आए तो लोग उनके स्वागत में अपनी बाहें फैलाकर खड़े थे। ये वो दिन था जब जनता ने उन्हें मसीहा के रूप में सम्मानित किया और इसी यात्रा से शुरू हुआ वह सफर जो इतिहास में हमेशा के लिए अमर हो गया। क्या आप जानते हैं कि यरूशलेम में ही यीशु ने अपने शिष्यों के साथ आखिरी बार भोजन किया था? इसे लास्ट सपर के नाम से जाना जाता है। और यीशु का यही वह क्षण था जब उन्होंने अपने शिष्यों को उनके अंतिम निर्देश दिए। इसी के बाद वे गेतसेमनी के बाग में प्रार्थना करने गए, जहां उन्हें गिरफ्तार किया गया। ये वही स्थान था जहां उनके जीवन का सबसे बड़ा संघर्ष शुरू हुआ। और यरूशलेम में एक और महत्वपूर्ण स्थान है जिसका नाम है वाया डोलोरोसा। यही वह रास्ता है जहां से होकर यीशु masih को सूली पर चढ़ाने के लिए ले जाया गया था। इस मार्ग पर हर साल हजारों लोग आते हैं इस यात्रा को अनुभव करने के लिए। और calvary की पहाड़ी पर यीशु masih को सूली पर चढ़ाया गया, जहां उन्होंने दुनिया के पापों के लिए अपना बलिदान दिया। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती, बल्कि यीशु का पुनरुत्थान इसी यरूशलेम में हुआ और माना जाता है कि वह स्थान church of the Holy Sepulchre है। इस चर्च के अंदर का हर कोना हमें उस अद्भुत पल की याद दिलाता है जब यीशु masih ने मौत को हराया और एक नई आशा के साथ फिर से जी उठे। इस चर्च के पास हर साल लाखों श्रद्धालु आते हैं जो उनकी पुनरुत्थान की दिव्यता को महसूस करने के लिए आते हैं। इसलिए यरूशलेम आज भी उसी पवित्रता को संभाले हुए है। हर साल लाखों लोग यहां आते हैं यीशु masih की यात्रा को महसूस करने के लिए। यहाँ की गली गली में छिपे हैं वो रहस्य और कहानियां।
जो शायद ही कभी बताई गई हों तथा आज भी यरूशलेम प्रेम, आस्था और आशा का प्रतीक बना हुआ है। तो दोस्तों, अगर आपको यीशु masih की ये अद्भुत और पवित्र यात्रा पसंद आई हो तो कृपया यीशु masih की इस पवित्र यात्रा को अपने दोस्तों के साथ जरूर साझा करें और इस पवित्र भूमि के और भी रहस्यमयी और दिलचस्प किस्से जानने के लिए कृपया हमसे जुड़े रहें। आमीन। धन्यवाद।